Hello and welcome to biz analyst. Biz analyst एक tally on mobile application है uh, जिसमें आप अपना सारा टैली का डेटा अपने मोबाइल पे देख सकते हो at any point in time anywhere घर बैठे भी इवन when आपका टैली बंद है या आपके मोबाइल पे इंटरनेट नहीं है तो ये सारे डेटा आप अपना मोबाइल पे इजीली देख सकते हो। सबसे पहले जब आप ये ऐप ओपन करते हो तो आपको डैशबोर्ड के पे आपके जो की नंबर्स है at a very high level आपको यहाँ पे दिखेंगे कि आपका जो भी टाइम पीरियड है उसमें आपका सेल्स परचेज कितना हुआ है, रिसीट पेमेंट कितना हुआ है, आउटस्टैंडिंग क्या है, कैश बैंक बैलेंस क्या है, आपके ऑर्डर्स क्या है और डिलीवरी और रिसीट नोट क्या है। नेक्स्ट जब मैं ये सेल्स पे क्लिक करता हूँ तो मुझे यहाँ पे मिल जाएगा कि बाय डिफ़ॉल्ट मेरा पार्टी वाइज का सेल्स हो रहा है। With in a particular party मेरे जितने भी बिल बने हैं वो यहाँ पे मुझे मिल गए। With in a particular bill मुझे वो बिल की कंप्लीट बिल डिटेल्स मिल गई। अगर मुझे ये इनवॉइस की कॉपी शेयर करनी है तो मैं पीडीएफ बना के व्हाट्सएप पे या ईमेल पे मैं कस्टमर को इजीली सेंड कर सकता हूँ। एंड uh, यहाँ पे मैं अपना कस्टम लोगो या सिग्नेचर भी ऐड कर सकता हूँ जब मैं इनवॉइस की कॉपी शेयर कर रहा हूँ। नेक्स्ट यहाँ पे हमारा जो सबसे की फीचर है कि आप टेन डिफरेंट वेज में अपनी सेल्स एनालिसिस कर सकते हैं। जैसे कि अगर मुझे ये देखना है कि मेरे सेल्स पर्सन वाइज क्या सेल्स हो रहा है, तो मैंने यहाँ पे ledger ग्रुप सिलेक्ट किया। विद इन सन्ड्री डेटर्स मेरे जो भी सेल्स पर्सन है ए बी सी उनका सेल्स क्या हो रहा है। With in sales person A अगर मुझे देखना है कि उसने कौन सा स्टॉक ग्रुप सबसे ज़्यादा बेचा है तो वो मुझे यहाँ पे मिल गया। Within a particular stock group मुझे देखना है कि उसने कौन सी आइटम सबसे ज़्यादा बेची है तो वो मुझे यहाँ पे मिल गई। With in a particular item मुझे देखना है कि वो आइटम का मंथ वाइज सेल्स क्या हो रहा है तो वो मुझे यहाँ पे मिल गया। सो बेसिकली मैं कोई भी परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन से मैं अपनी सेल्स एनालिसिस यहाँ पे कर सकता हूँ। uh, मुझे ग्रॉस सेल्स या नेट सेल्स देखना है तो वो मुझे यहाँ पे मिल गया। मेरे हर एक स्क्रीन में मुझे यहाँ पे डेट का टाइम पीरियड का सिलेक्शन का ऑप्शन मिलेगा, तो मुझे जो भी डेट पीरियड का देखना है मैं वो चूज़ करके डेटा देख सकता हूँ। नेक्स्ट सबसे इम्पोर्टेंट फीचर हर एक बिजनेस ओनर के लिए होता है आउटस्टैंडिंग रिसीवेबल। मुझे देखना है कि मेरा पार्टी वाइज आउटस्टैंडिंग क्या है, पार्टी का जो भी क्रेडिट डे से अमाउंट सेट किया हुआ है वो यहाँ पे दिख जाएगा। एंड मोस्ट इम्पोर्टेंटली पार्टी कितने दिन में आपको पेमेंट कर रही है। मुझे सेल्स पर्सन वाइज आउटस्टैंडिंग देखना है तो वो भी मैं यहाँ पे देख सकता हूँ कि मेरे हर एक सेल्स पर्सन का कितना आउटस्टैंडिंग है, uh, या पार्टी वाइज देखना है तो वो भी देख सकते हैं। नेक्स्ट uh, मुझे देखना है कि कौन से पार्टी ऐसी है जिन्होंने मुझे छः महीने से तीन महीने से पैसा नहीं दिया है, तो मैं यहाँ पे वो सिलेक्शन कर सकता हूँ। मुझे उनको एक साथ सबको आउटस्टैंडिंग reminder भेजना है तो मैं यहाँ से शेयर बटन पे क्लिक करके सेंड मल्टीपल पेमेंट रिमाइंडर्स पे सिलेक्ट करके यहाँ पे सिलेक्ट ऑल किया तो जितने भी कस्टमर्स हैं जिनका ईमेल एड्रेस मैंने टैली में सेट किया हुआ है, उनको मैं सिंगल क्लिक पे सबको आउटस्टैंडिंग reminder भेज सकता हूँ। सो मेरे लिए बहुत ईजी हो गया उन सबसे आउटस्टैंडिंग फॉलोअप का reminder भेजना at at just a single click. Next अगर मुझे बिल वाइज भी आउटस्टैंडिंग देखना है तो मैंने यहाँ पे किसी पार्टी में सिलेक्ट किया तो मैं यहाँ पे उनका बिल वाइज भी आउटस्टैंडिंग देख सकता हूँ और उनको इंडिविजुअल भी मैं अगर उनको आउटस्टैंडिंग reminder भेजना है, व्हाट्सएप पे टेक्स्ट मैसेज भेजना है, तो मैं किसी को भी यहाँ पे भेज सकता हूँ। राइट। नेक्स्ट जो डैशबोर्ड के बाजू में पार्टी की स्क्रीन है, यहाँ पे बेसिकली अगर आप किसी कस्टमर को विजिट कर रहे हो तो ये कस्टमर के बारे में आपको जितनी भी इंफॉर्मेशन चाहिए वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएगी। जैसे कि ओवरव्यू में आपको लास्ट सेल कब हुआ, लास्ट पैसा कब आया, कितने बिल बने, एवरेज बिल अमाउंट क्या है, ये पार्टी का मंथ वाइज क्या सेल्स हो रहा है, करंट आउटस्टैंडिंग क्या है, पेंडिंग ऑर्डर्स क्या है, आपने अब तक ये पार्टी के साथ कितनी मीटिंग, आप या आपका सेल्स पर्सन कितना मीटिंग कर चुका है, वो आपको यहाँ मिल जाएगा। यहाँ पे ये पार्टी को मैंने लास्ट कितनी कितनी आइटम्स बेची है, लास्ट कब, कौन से डेट पे कितनी क्वांटिटी कौन से रेट पे बेची हुई है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे मुझे मिल गई, ताकि जब मैं कस्टमर के सामने हूँ I can give him all the information, मुझे किसी को कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर ये पार्टी से मैंने कुछ परचेज़ किया हुआ है तो वो मुझे यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे आई बटन है एट द टॉप, जिसके वहाँ पे मुझे ये कस्टमर की जो भी कॉन्टैक्ट डिटेल्स मैंने टैली में सेव की हुई है वो मुझे यहाँ पे मिल गए, उसका email address, phone number, office का एड्रेस, ताकि मुझे किसी को फ़ोन करके ये सारी चीज़ें पूछने की ज़रूरत ना पड़े। नेक्स्ट हमने यहाँ पे एक फॉलोअप का फीचर बनाया हुआ है कि अगर ये पार्टी मुझे बोलती है कि आप दो दिन बाद फॉलोअप कीजिए, मैं आपको चेक का पेमेंट कर दूंगा या नया ऑर्डर आपको प्लेस कर दूंगा, तो यहाँ से आप एक फॉलोअप reminder भी सेट कर सकते हैं और जो भी डेट और टाइम पीरियड का आपने फॉलोअप सेट किया हुआ है वो दिन पे आपको एक reminder आ जाएगा। So becomes very easy for you to do any follow-up with the customer from the app itself. Next यहाँ पे जो आपको नीचे ऑप्शंस दिख रहे हैं कि अगर मैं एक सेल्स पर्सन हूँ, अभी दो सत्ताईस हुआ है, मैं ये कस्टमर को मिलने गया तो मैं यहाँ पे चेक इन कर दूँगा ताकि मेरा मीटिंग का स्टार्ट टाइम ट्रैक हो जाए और जब मेरी मीटिंग ख़त्म हो गई तो मैं यहाँ से चेकआउट कर सकता हूँ और जो भी कमेंट है मैं यहाँ पे डाल दूँगा ताकि मेरे सेल्स मैनेजर है या मेरे डायरेक्टर है उनको पता चलेगा कि आज मैंने पूरे दिन में कितनी मीटिंग्स की, कहाँ कहाँ की और उनके साथ क्या क्या बातें हुई है। तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे ट्रैक कर पाएंगे। एंड अगर वो किसी पार्टी को मुझे बिल बना के भेजना है तो मैंने यहीं से बिल बना के भेज दे दिया, या अगर पार्टी ने मुझे कोई पेमेंट किया हुआ है तो मैंने रिसीट की कॉपी यहीं से बना दी और मैंने पार्टी को सामने के सामने दे दी।
नेक्स्ट है आइटम स्क्रीन। सो यहाँ पे मुझे सारी आइटम्स दिखेगी जो मेरे स्टॉक में है, या मुझे देखना है कौन सी आइटम स्टॉक में नहीं है, या नेगेटिव स्टॉक में है, या बिलो री ऑर्डर लेवल है, ये सारी चीज़ें मुझे यहाँ पे मिल गई। मुझे आइटम ग्रुप वाइज या स्टॉक कैटेगरी वाइज देखना है तो वो भी मैं यहाँ पे देख सकता हूँ and I can drill down all the way again to the item level कि मेरा आइटम वाइज भी स्टॉक क्या है। नेक्स्ट अगर मैं ये पर्टिकुलर आइटम पे क्लिक करता हूँ तो इसका batch wise godown wise stock क्या है, uh, ये आइटम का प्राइस लिस्ट अगर मैंने टैली में सेट किया हुआ तो मुझे यहाँ पे मिल गया। ये आइटम की पूरी सेल्स समरी कि ये आइटम का टोटल सेल्स कितना हुआ है, टोटल क्वांटिटी कितनी बेची है, लास्ट कौन से रेट पे बेची थी, मिनिमम मैक्सिमम रेट क्या है, सेलिंग एंड परचेज रेट, तो ये सारी चीज़ें मुझे यहीं पे मिल गई। ये आइटम का मंथ वाइज सेल्स क्या हो रहा है या मंथ वाइज परचेज क्या है वो मुझे यहाँ पे मिल गया। ये आइटम मैंने कौन से कौन से कस्टमर्स को बेची है, लास्ट कब बेची थी, कौन से रेट पे बेची थी, टोटल कितनी क्वांटिटी बेच, बेची हुई है ये कस्टमर को, ये मुझे यहाँ पे मिल गई। या ये आइटम मैंने कौन से कौन से सप्लायर से खरीदी है, again last date, quantity, rate, सारी चीज़ें मुझे यहाँ पे इजीली मिल गई। नेक्स्ट है आपकी आइटम रिपोर्ट स्क्रीन, जहाँ पे सारे रिपोर्ट्स हमने दिए हुआ है। So starting with my entries, ये बेसिकली डेटा एंट्री का ही फीचर है जो पार्टी की स्क्रीन में मैंने दिखाया। तो ये सारी एंट्रीज आप यहाँ से भी कर सकते हैं। And on top of it यहाँ पे हमने और दो भी ऑप्शन दिए हुए हैं, ledger entry, ledger creation and stock item creation. So आप यहाँ से ledger और स्टॉक आइटम भी क्रिएट कर जो भी करेंगे, ये सारी चीज़ें टैली में ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएगी। सो, आप जितने भी ऑर्डर्स या इन्वॉइसेस जो भी एंट्रीज यहाँ पे करेंगे या ledger और स्टॉक आइटम्स क्रिएट करेंगे, अगेन ये सारी एंट्रीज ऑटोमेटिकली टैली में क्रिएट हो जाएगी, आपको अलग से कोई स्पेशल चीज़ करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट है check in checkout report. So आपके जितने भी सेल्स पर्सन है उन्होंने दिन में कितनी मीटिंग्स की है वो आपको यहाँ पे पता चल जाएगी। सो, वैभव है मेरा नाम, तो अगर मैंने आज तीन मीटिंग की है तो वो तीनों मीटिंग कौन सी कौन सी है वो मुझे यहाँ पे पता चल गई। uh, उसका check in checkout date, check time क्या था, एग्जैक्ट लोकेशन क्या था, वो यहाँ पे ट्रैक हो गया। अगर मुझे ये गूगल मैप्स में देखना है, अगर मैं मैनेजर हूँ उसका देखना है, तो मुझे पता चल गया कि इसने तो तीनों मीटिंग एक ही लोकेशन से की है, तो मे बी ये शायद ये कस्टमर को मिलने ही नहीं गया है, घर से मीटिंग की है उसने। अगर मुझे ये रिपोर्ट सेंड करना है अपने मैनेजर को तो मैं यहीं से पीडीएफ बना के कस्टमर्स को इजीली व्हाट्सएप कर सकता हूँ या ईमेल कर सकता हूँ कि आज मैंने ये मीटिंग्स की है, ये मेरा टाइम है और ये मेरे मीटिंग का कमेंट है। तो ये प्रोडक्टिविटी के लिए बहुत बढ़िया टूल है। अगर आप अपनी सेल्स पर्सन की प्रोडक्टिविटी बढ़ाना चाहते हो तो ईजिली ये सारी चीज़ें आप यहाँ से ट्रैक कर सकते हो। नेक्स्ट है फॉलो अप्स। तो आपके खुद के कितने फॉलो अप्स हैं वो यहाँ पे आपको इजीली मिल जाएंगे, या किसी और के भी आपको फॉलो अप देखने हैं तो वो यहाँ पे आप ट्रैक तक कर पाओगे। नेक्स्ट, ये फीचर को आप ऐसे टास्क मैनेजमेंट भी के, के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं कि अगर आपका कोई टास्क ख़त्म हो गया या फॉलोअप हो गया है तो आप उसको मूव टू कंप्लीट कर सकते हैं। जैसे कि मेरे यहाँ पे मैंने टास्क को कंप्लीट कर दिया, इसीलिए कंप्लीटेड दिखा रहा है। सो, आप उसको उस तरीके से भी आप यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है एक्सपेंसेस रिपोर्ट। सो यहाँ पे आपके direct indirect expenses all the way to the voucher level आप देख सकते हैं। आपके इनएक्टिव कस्टमर्स कौन से हैं, ये one of the most useful feature है हमारा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कौन से कस्टमर्स हैं जिन्होंने मुझे एक महीने, दो महीने, छः महीने से ऑर्डर ही नहीं दिया है। So I have fifty five customers, almost sixty percent of my customers जिन्होंने छः महीने से ऑर्डर नहीं दिया है। तो ये कस्टमर के साथ uh, मैं इजीली देख सकता हूँ uh, कि उन्होंने कौन सी कौन सी आइटम्स परचेज की थी मेरे से in the past and I will contact them again ताकि मैं ये कस्टमर से वापस अपना बिजनेस ला सकूँ। सिमिलरली आप इनएक्टिव आइटम्स का जो रिपोर्ट है वहाँ पे देख पाएंगे कि कितनी आइटम्स आपके पास स्टॉक में है, जिन जो अगेन लास्ट तीन महीने छः महीने से सेल नहीं हुई है, जो कि शायद आपकी डेड स्टॉक बन चुकी है। तो अगर मुझे देखना है कि मेरे केस में थर्टी थ्री आइटम्स है, फोर्टी लैक्स रुपीज़ का स्टॉक है जो छः महीने से डेड स्टॉक के तौर पे पड़ा हुआ है। सो ये सी पी यू प्रोसेसर है, अगर मुझे इसको बेचना है तो किसको बेचने जाऊँगा? पहले तो उन्हीं कस्टमर्स को जिन्होंने मुझसे पहले लिया हुआ है, या I might try to return it to the suppliers जिनके पास से मैंने लिया हुआ है। तो अगेन ये सारी डिटेल्स आपको ऐप में इजीली मिल जाएगी। नेक्स्ट आपका जो ledger report, day book, pending orders, P N L, balance sheet है, ये बेसिक रिपोर्ट्स है जो हमने यहाँ पे दिए हुए हैं फॉर ईजी एक्सेस। आप जब यहाँ पे मेन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपको जितनी भी कंपनीज आपके टैली से मोबाइल पे देखनी है, आप यहाँ से इजीली स्विच करके वो सारी कंपनीज का डेटा देख सकते हैं। With in a particular company अगर आपको यूज़र्स ऐड करने हैं तो आप यहाँ पे यूज़र्स ऐड कर सकते हैं। और अगर किसी पर्टिकुलर यूज़र को आपको लिमिटेड परमिशन देना है, जैसे कि समझो अगर नीलेश एक सेल्स पर्सन है और मुझे उनको खाली उनके ही कस्टमर्स का डेटा दिखाना है, तो मैं यहाँ से उनको एडमिन हटा के उनको पर्टिकुलर ledger ग्रुप का ही परमिशन दूंगा ताकि उनको उन्हीं का ही डेटा दिखे, बाकी और कुछ भी ना दिखे। अदर देन ledger ग्रुप आप यहाँ पे उनको permission stock group wise, godown wise, voucher type wise, screen wise, data entry में कौन से एंट्रीज वो कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें आप यहाँ से उनको रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली अगर कोई जॉब छोड़ के जाता है, आप उनको at any point in time यहाँ से डिलीट कर सकते हैं एंड ऑन द स्पॉट उनके फ़ोन से पूरा डेटा वाइप ऑफ हो जाएगा। नेक्स्ट हमने काफ़ी यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन दी हुई है सेटिंग स्क्रीन में कि आपको ऐप कैसे यूज़ करना है, कुछ चीज़ें कस्टमाइज़ करनी है, लोगो सिग्नेचर ऐड करना है, आउटस्टैंडिंग में चीज़ें कुछ सेटिंग्स करनी है, तो ऐसे बहुत सारी सेटिंग्स हमने दी हुई है जिसको आप यूज़ कर सकते हैं to customize it the way you want it.
सो ओवरऑल जो biz analyst एप्लीकेशन है uh, ये उन बिजनेस ओनर्स के लिए है जो अपना बिजनेस ग्रो करना चाहते हैं and even for the sales team ताकि उनको डेटा विजिबिलिटी मिले एंड डेटा ड्रिवन डिसीजंस ले सकें। सो, हमारा application again it is very very useful on a day to day basis जहाँ पे ये जो डिपेंडेंसी है आपकी uh, ये सिस्टम पे हो या अकाउंटेंट पे हो तो वो सारी डिपेंडेंसी ज़ीरो हो जाएगी। जैसे ही टैली में एंट्री हुई ये सारे रिपोर्ट आपको यहीं पे मिल जाएंगे। सो, आप दुनिया भर में कहीं पे भी हो, you will have complete access of your own data. So that is what Biz Analyst is for. It is a tool to help you grow your business. Um, thank you for watching this video. We do give a 7 day trial period जिसमें आप अपने डेटा के साथ ये पूरा एप्लीकेशन ट्राई कर सकते हो। Give it a try, let us know how we can help you to grow your business, uh, and that is what really business biz analyst is for. Thank you so much. Bye bye.